अस्सलाम वालेकुम। आज मैं शेयर कर रही हूँ bread gulab jamun. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है। आज हम बना रहे हैं ब्रेड से gulab jamun. अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाने के शौकीन हैं, डेली आपको मीठा खाने का मन करता है, तो ये आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है, क्योंकि हमेशा हम महंगी चीज़ें तो बना के नहीं खा सकते ना, तो ये बहुत ही कम लागत में एक मीठा बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए, रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। तो इसके लिए पैन में एक कप चीनी डाल रही हूँ और एक कप ही पानी डाल रही हूँ और थोड़ा सा इसमें ना इलायची पाउडर डाल देंगे खुशबू के लिए और हाई फ्लेम पे इसमें बॉयल आने देंगे। आँच को हमें तेज़ी रखना है ताकि जल्दी से चीनी मेल्ट हो जाए। तो देखिए चीनी मेल्ट हो गई है। तो हमें बस दो से तीन मिनट इस चाशनी को पकाना है। हमें एक तार की चाशनी नहीं बनाना है, बस थोड़ी सी चिपचिपी रहे। तो देखिए मैं दो मिनट इसे ना बॉयल कर रही हूँ और पका रही हूँ, तो उसके बाद हमारी चाशनी बन जाएगी। तो दो मिनट हो गया है, तो मैंने आँच को बंद कर दिया है और ये चाशनी हमारी बन के तैयार है। तो चलिए इसे साइड पे रख देते हैं। अब हम gulab jamun बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने पाँच ब्रेड लिया है और इसके किनारों को ना कट कर लेंगे। ये बीच में रहेगा डार्क कलर, तो gulab jamun का कलर इवन नहीं आएगा और एक दूसरा gulab jamun टूटने का डर रहेगा। तो इसी तरह हम सभी किनारों को कट कर लेंगे और इस किनारों को ना फेंकिएगा नहीं, इसका ब्रेड क्रम्स बना लीजिएगा। और इस तरह से ब्रेड को तोड़ के हम मिक्सी के जार में डाल के ना इसे एक बार चला देंगे। तो इस तरह से देखिए हमारा ब्रेड क्रम्स बन गया है। ये बिल्कुल ना मावे के जैसा लगता है। तो अब इसे हमें इसका डो बनाना है। तो इसमें ना हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालेंगे और इसका डो बना लेंगे। दूध हमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, बस तीन से चार चम्मच ही डो, दूध लगेगा और हमें इसको गूंदना नहीं है, बस इस तरह से ना इकट्ठा कर लेना है ताकि ये डो के फॉर्म में आ जाए। तो देखिए ये अब बिल्कुल सॉफ्ट सा एक डो बन गया है। अब इसे ना पाँच मिनट के लिए साइड पे रख देंगे जब तक हम एक फिलिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए ना मैं एक बाउल में एक छोटा चम्मच बिल्कुल बारीक कटा हुआ बादाम ले रही हूँ और बिल्कुल बारीक कटा हुआ काजू और एक चम्मच ही नारियल का बुरादा खोपरा जिसको कहते हैं, और एक चम्मच ना ये फ्रेश मलाई ली हूँ दूध की, और दो बूंद फूड कलर मैंने डाल दिया है क्योंकि वाइट कलर अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा येलो येलो रहेगा तो अच्छा लगेगा।
तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन ब्रेड की gulab jamun है, उसमें मावे जैसा टेस्ट तो नहीं आएगा, तो इसलिए ये फिलिंग उसमें रहेगी अंदर ना तो टेस्ट अच्छा लगेगा। तो चलिए अब हम gulab jamun बना लेते हैं। तो इसके लिए ना मैंने हाथ में ना थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है जिससे कि चिपके नहीं, और इस तरह से ना मैं टेबल स्पून से ले रही हूँ जिससे कि ना gulab jamun बिल्कुल एक बराबर बनेगी, कोई छोटी बड़ी नहीं बनेगी। तो आपको जैसे जितनी छोटी बड़ी बनाना है उस हिसाब से बना लीजिएगा। और इस तरह से ना थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे और इसमें थोड़ी सी फिलिंग को हम रखेंगे एकदम थोड़ा सा, और इसको इस तरह से अच्छे से दबा के बंद कर देंगे और दोबारा से ना gulab jamun का शेप दे देंगे इस तरह से। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो देखिए मैंने सभी gulab jamun बना लिए हैं। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो इधर मैंने एक कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है और मैंने मीडियम आंच रखी है। इसमें एक एक करके gulab jamun को डाल देंगे। आंच को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, ना ही बहुत धीमा रखना है। धीमा अगर ज़्यादा रखेंगे ना तो ऑयल पी लेगा, ब्रेड है तो इसलिए ऑयल सोक कर लेगा, और अगर हाई फ्लेम रहेगा तो ऊपर से तो पक जाएगा, अंदर कच्चा रह जाएगा। तो इसीलिए मीडियम आंच पे ना मैं इसे चलाती हुई फ्राई करना है। इस तरह से ना आप चलाएंगे तो बिल्कुल इवन कलर आएगा। तो देखिए प्यारा सा कलर आ गया है, लेकिन मुझे ना थोड़ा सा और डार्क कलर पसंद है तो अब मैं निकाल रही हूँ। आप चाहें तो उस पॉइंट पे भी आप निकाल सकते हैं। तो देखिए हमारी gulab jamun फ्राई हो गई है। तो अब इसको ना गर्मा गर्म इसी तरह से चाशनी में डाल देंगे, और चाशनी भी बिल्कुल गर्म होनी चाहिए। अगर ठंडी हो गई हो तो दोबारा से उसको गर्म कर लीजिएगा और इसमें थोड़ा सा मिक्स कर देंगे ताकि ये अच्छे से डूब जाए इसमें। और इसे ढककर दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे जिससे कि चाशनी को ना ये अपने अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। तो देखिए चाशनी को इसने पी लिया है, अच्छे से फूल गई है और ये बहुत ही सॉफ्ट है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसे अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा। तो लीजिए ब्रेड की gulab jamun बनके तैयार है। देखने में तो बिल्कुल मावे के जो gulab jamun है उसके जैसी लग रही है, लेकिन इसके टेस्ट की बात करूं तो जो मावे के gulab jamun है उसके जैसी तो बिल्कुल भी नहीं लगेगी। हाँ, मीठा खाना है तो इसके लिए ये एक परफेक्ट रेसिपी है, आप ट्राई कर सकते हैं। तो आप लोग भी एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।